में राजेश चेतन बिमा ब्रो के यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूँ एक फरवरी को भारत की वित्त मंत्री निर्मला सीता रमणजी ने संसद में बजट पेस किया और इस बजट में इस बात प्रस्टनल फाइनेंस पर बहुत सारी बातें बदली गई हैं बहुत सारा चेंज आया है आपके सेविंग और इन्वेस्टमेंट को लेकर टेक्स लेब को भी चेंज किया गया है मित्रो आज की इस चर्चा में जो मुख्य बिंदू है हमारे में से बहुत सारे मित्र करोड़ पती बनना चाहते हैं और वो भी भारे सरकार को टेक्स दिये बिना तो आज के वीडियो में मैं ये चर्चा करूंगा कि आप किस प्रकार से करोड़ पती बन सकते हैं भारे सरकार को टेक्स दिये बिना तो बहुत सिंपल है इस बार रिमला सीता रमनदी ने ये कहा है कि 31 मार्च के बाद यानि कि 1 अपरेल 2023 से 5 लाख से उपर की जो प्रीमियम की इंशुरेंस पोलसी होंगी उनकी मेचुरिटी टेक्सेबल हो गई इस बात को आप यूँ समझ लीजिए कि यदि आपने 5 लाख रुपे से उपर का कोई इंशुरेंस प्लैन लिया किसी भी कमपनी से या प्राइवेट किसी भी कमपनी से और ये प्लान मान लीजिए 20 साल का है तो आपने लगवग लगवग एक करोड रुपया जमा किया और इस एक करोड की जो मैचुरेटी होगी अलग-अलग कमपनी में अलग-अलग होगी मोटे तोर पर अब ये मान लीजिए एक करोड से दो करोड से लेके एक करोड आप जमा करेंगे दो करोड से लेके धाई करोड रुपय तक की मैचुरेटी आएकि ये मैचुरेटी अब यदि आपने policy लेते हुए premium पे ATC का rebate ले लिया है तो फिर जो premium maturity में से कम होकर उस पर tax लगना चाहिए था ये पूरे amount पर आपका income tax लगेगा तो मोटे तोर पर अगर मैं बात करूँ तो धाई करोड रुपे की maturity और निस्चित रूप से आपने ATC का rebate लिया होगा तो ये धाई करोड का धाई करोड amount taxable हो गया है इसका मतलब क्या हुआ क्योंकि जब धाई करोड की maturity है तो आप 30% के tax bracket में आएंगे और 30% के tax bracket में आएंगे तो धाई करोड रुपया का जो capital आपको मिल रहा है उस पर लगवक 30% यानि की 75 लाक रुपया आपको tax देना पड़ेगा तो इस बात को समझेगा ये प्रस्ताव जो भजट में आया है ये एक अपरेल से लागू करने का भारस सरकार की योजना है आ आप इससे पहले आप अपनी tax planning कर लेजिएगा और बढ़ा कोई premium का plan आप ले लीजिए 31 मारस से पहले जो plan आप खरीद लेंगे वह tax free रहेगा आखिर तक तो ध्यान रखिएगा आपके लिए बहुत ज्यादा समय नहीं है 31 मारस 2023 तक का समय है आप अगर कोई planning कर रहे हैं आ कोई जरूरी नहीं है कि आप premium yearly days आप monthly premium में भी plan में enter हो सकते हैं और जब चाहें अपना premium का mode change कर सकते हैं तो ये maturity amount आप को आप करोड़ो रुपे की capital आप create कर सकते हैं जरूरी नहीं 5 लाग का जो आपकी capacity हो आप 6 लाग का 8 लाग का 10 लाग का कितना भी आज कोई कोई उसके उपर किसी प्रकार का सरकार की ceiling नहीं है आप कितनी ही बड़ी policy खरी दिये उसकी maturity 31 मार्ज तक 1010D में पूरी तरह से tax free रहेगी बस मेरी इस प्रातना को आप स्विकार कीजिएगा बहुत बड़ा आवसर है tax free क्रोड़ पती बनने का इस आवसर को छोड़ना नहीं ध्यान र रही है पहले सरकार की saving हुआ करती थी EEE exempt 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 अब सरकार बदल रही है भारत की सरकार वे ATC और 1010D धीरे धीरे आइस्ता आइस्ता दोनों को समाप्त करने की तरफ बड़ रही है ये मोका छोड़ना नहीं है 31 मार्ज तक जो भी आपके अभी करता है जो भी आपके अजेंट है जो भी आपके advisor हैं उनको contact कीजिए और एक बड़े amount का plan ले लिजिए आप मेरे youtube channel को subscribe कर रहे हैं मुझे support कर रहे हैं मुझे समर्थन दे रहे हैं मैं दिल से आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ नमस्कार